हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? सो, आज हम लोग फिर से एक न्यू चैप्टर का One-Shot रिवीजन करने वाले हैं, ठीक है। सो, पिछले लेक्चर में आप लोगों ने मेरे साथ ज्योग्राफी के एक चैप्टर का One-Shot रिवीजन करा था। I hope सारे बच्चों ने देख लिया, सबको समझ आ गया है। आज हम लोग Civics के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर का One-Shot रिवीजन करने वाले हैं। ओके, सो जो बच्चे नहीं जानते, मैं अनुष्या मैम हूँ और आप लोग Civics का ये चैप्टर मेरे साथ क्लियर करोगे। और अब इस चैप्टर की टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, जब तक ये लेक्चर खत्म होगा ये चैप्टर आपको 100% क्लियर हो जाएगा। ओके, तो सारे बच्चे जल्दी जल्दी क्लास को ज्वाइन करो। जो भी बच्चे पहुंच गए हैं जल्दी जल्दी क्लास को लाइक करो, अपने दोस्तों को बताओ कि हम लोग यहाँ पे Electoral Politics चैप्टर का One-Shot रिवीजन कवर कर रहे हैं। ओके, सो ये जो चैप्टर है बेटा ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि अक्सर क्या होता है, हम लोग न्यूज़ वगैरह में सुनते रहते हैं ना इलेक्शन के बारे में। जब इलेक्शन की बातचीत हो रही होती है तब न्यूज़ में बताते हैं इलेक्शन कैसे होता है, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में हम लोग सुनते हैं। तो कभी-कभी आप बच्चों को लगता होगा कि पता नहीं न्यूज़ में क्या बात हो रही है, कुछ समझ नहीं आ रहा है ना। कभी-कभी ऐसा होता होगा कोई भारी सा टर्म सुन लेते होगे इलेक्शन से रिलेटेड, पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड, और आपको लगता होगा कि पता नहीं ये सब क्या है, कुछ समझ नहीं आ रहा। पर इस चैप्टर में आप बच्चों को ये सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो हाँ ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है ही, साथ ही साथ जब तक ये चैप्टर खत्म होगा आप लोगों को और इन डिटेल समझ आने लगेगा कि इलेक्शन के टाइम पर हमारे इंडिया में क्या-क्या चलता है। ओके, चलो तो स्टार्ट करते हैं हम अपना लेक्चर। तो ये जो लेक्चर है बेटा ये कहानी के साथ हम लोग स्टार्ट करेंगे और ये कहानी है 1987 की, ठीक है। 1987 में क्या हो रहा था, आ, हरियाणा में इलेक्शन का माहौल था, ठीक है। स्टेट असेंबली इलेक्शन हो रहे थे हरियाणा में 1987 में। तो 1987 तक उस टाइम पे पता है क्या चल रहा था, कांग्रेस जो पॉलिटिकल पार्टी है वो हरियाणा में काफी बढ़िया कर रही थी, ठीक है। बार बार कांग्रेस पॉलिटिकल पार्टी ही हरियाणा में जीतती रहती थी। तो ऐसे में क्या हुआ, ऐसे में एक लीडर थे, ऑपोजिशन के लीडर थे चौधरी देवीलाल, ठीक है। मैं इनकी आपको फोटो भी दिखाऊंगी। सो, ये सोचते हैं कि नहीं, इस बार हमको इलेक्शन जीतना है, और इलेक्शन जीतने के लिए ये काफी सारा सपोर्ट गैदर करते हैं कांग्रेस के खिलाफ। ये एक मूवमेंट भी स्टार्ट करते हैं और इस मूवमेंट का नाम होता है न्याय युद्ध। न्याय मतलब जस्टिस, युद्ध मतलब लड़ाई, है ना। सो न्याय युद्ध नाम का एक मूवमेंट ये स्टार्ट करते हैं और ये एक न्यू पॉलिटिकल पार्टी बनाते हैं। न्यू पॉलिटिकल पार्टी का नाम था लोक दल।
ओके, तो सारी तैयारी कर ली इन्होंने इलेक्शन जीतने के लिए और ये बात हो रही है 1987 हरियाणा की। ठीक है, सो यहाँ पे मैंने इमेज डाल दी है चौधरी देवीलाल जी की। ओके, सो ये अब क्या करते हैं, इलेक्शन जीतने के लिए कैंपेन करना होता है। कैंपेन का मतलब होता है बेसिकली लोगों को मनाना कि आप मुझे क्यों वोट दोगे, ठीक है, मैं ऐसा क्या अलग लाऊंगा कि आपको मुझे वोट देना चाहिए। सो, ये अपने कैंपेन में कहना स्टार्ट करते हैं बेटा कि he would waive the loans of farmer and small businessman. ये कहते हैं कि जो भी आ, जिन भी छोटे फार्मर्स ने या फिर छोटे बिजनेसमैन ने लोन ले रखा है उनके लोन को मैं वेव ऑफ कर दूंगा। वेव ऑफ कर दूंगा मतलब माफ कर दूंगा। ठीक है, तो इनका इलेक्शन कैंपेन में मेन पॉइंट क्या था कि जो स्मॉल फार्मर्स हैं, स्मॉल बिजनेसमैन हैं, उनको अब अपने लोन की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हम उनका लोन वेव ऑफ कराएंगे। एंड इनका ये इलेक्शन कैंपेन एक्चुअल में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग था क्योंकि ये काम कर जाता है एंड लोग सही में इनको वोट देते हैं एंड वोट देते हैं तो मतलब ये जीत जाते हैं इलेक्शन। तो उस साल कांग्रेस को बहुत ही कम सीट मिलती है। आ, अगर 90 सीट्स थी उस टाइम पे स्टेट असेंबली में तो 90 में से 76 सीट्स तो लोक दल को ही मिल जाती है। तो बहुत ही बढ़िया इनका कैंपेन था। कांग्रेस को सिर्फ 5 सीट ही मिलती है उस साल। ठीक है, तो जैसे ही अगले दिन कुछ टाइम के बाद जब ये चीफ मिनिस्टर बनते हैं, ये क्या करते हैं, लोगों से प्रॉमिस करा था ना कैंपेन में कि अगर आप वोट दोगे तो लोन को वेव ऑफ कर दिया जाएगा। सो अब वो फाइनली उस प्रॉमिस को फुलफिल करते हैं। ठीक है, प्रॉमिस कर दिया कि वोट दो मुझे, मैं लोन को वेव ऑफ करूंगा। अब चीफ मिनिस्टर बन गए तो चीफ मिनिस्टर बनने के बाद उन्होंने एक्चुअल में अपने प्रॉमिस को फुलफिल किया एंड वो सही में वेव ऑफ कर देते हैं लोन को चीफ मिनिस्टर बनने के बाद। ठीक है, उसके बाद वो अपने टर्म को फुलफिल करते हैं। ठीक है, बट उसके बाद जब नेक्स्ट इलेक्शन होता है, ठीक है, 1991 में जब इलेक्शन होता है, पता है तब क्या होता है, इस बार कांग्रेस फिर से जीत जाती है इलेक्शन को। ओके, तो वेव ऑफ कर देते हैं, अपने टर्म को फुलफिल करते हैं, उसके बाद फिर से इलेक्शन होता है। इस बार लोगों को लगा कि नहीं कांग्रेस ही बढ़िया कर रही थी, तो लोग कांग्रेस को वोट दे देते हैं और फिर कांग्रेस इलेक्शन 1991 में कांग्रेस के लोग इलेक्शन जीत जाते हैं और वो लोग गवर्नमेंट को फॉर्म करते हैं। ठीक है, तो ये कहानी आपको इसलिए बताई गई थी ताकि आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाए कि इलेक्शन क्या होता है, कैसे होता है। ठीक है, एक ऐसी कहानी बता दी इलेक्शन के बारे में ताकि आपको थोड़ा बहुत आइडिया लगे कि इलेक्शन के टाइम पे क्या कैसे होता है। ठीक है, अब इलेक्शन के बारे में इतना सुन रहे हो आप लोग तो आपके दिमाग में डेफिनेटली एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि ma'am why do we need elections, हमें इलेक्शन की जरूरत ही क्या है, क्यों हम लोग हर जगह इलेक्शन के बारे में इतना कुछ सुनते रहते हैं, क्यों हमारे बुक में एक पूरा का पूरा चैप्टर डाल दिया इलेक्शन के ऊपर। इलेक्शन के बारे में हम लोग ठीक है, क्यों इतनी बातचीत करते रहते हैं? Why do we need election? हमें इलेक्शन की जरूरत क्या है? देखो, इलेक्शन हम करते क्यों हैं? ताकि हमें कुछ लीडर्स मिले जो हमें रिप्रेजेंट करें और हमारी जगह डिसीजंस लें कंट्री के लिए, है ना। तो इलेक्शन क्यों किया जाता है? ताकि हमें कुछ लीडर्स मिल जाएं जो हमारे लिए कुछ डिसीजंस लें, ठीक है, कुछ आ, हमारे इंडिया के लिए कोई पॉलिसी बनाए, कोई डिसीजन मेकिंग करें, ठीक है। तो हमें ऐसे लीडर्स की ज़रूरत क्यों है? क्योंकि हम लोग ये काम नहीं कर सकते, ठीक है। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछती हूँ, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या हम लोग हम लोग ये कर सकते हैं। क्या इंडिया जैसी कंट्री में ये पॉसिबल है कि हम सारे लोग एक डेट डिसाइड करें, एक जगह डिसाइड करें और वहां मिलके हम सारे लोग मिलके इंडिया के लिए पॉलिसीज बनाएं? ऐसा कर सकते हैं क्या हम? ठीक है, एक डेट और डेट डिसाइड करें, हम सारे इंडिया के लोग वहां पे मिल गए और हम वहां पे बातचीत कर रहे हैं कि चलो बताओ कानून कैसे बनाना है इंडिया के लिए। ये पॉसिबल है क्या? नहीं है पॉसिबल, ठीक है, बिल्कुल इम्पॉसिबल है इंडिया जैसे कंट्री में। और इंडिया जैसी बड़ी कंट्री नहीं, कि किसी छोटी कंट्री में भी ये चीज़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो हमने क्या करा, क्योंकि हम लोग तो ये चीज़ नहीं कर सकते, हमने अपनी जगह कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स को चुन लिया कि हम तो सारे लोग मिलके कानून नहीं बना सकते, इंडिया के लिए डिसीजंस नहीं बना सकते, पर हम कुछ लीडर्स को चुन लेते हैं कि आप प्लीज़ हमारे लिए ये काम कर दो। ओके, तो इस रीज़न के वजह से हम लोग इलेक्शंस को रखते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इलेक्शन के अलावा कोई और तरीका नहीं है क्या रिप्रेजेंटेटिव को सेलेक्ट करने का? क्या हम ऐसा नहीं कर सकते कि हम इंडिया में कह दें कि जिसकी भी सबसे ज़्यादा एज है हम उनको अपने लीडर बनाएंगे? ऐसा कर सकते हैं? कल को अगर इंडिया में ऐसा कह दिया जाए कि जिसकी एज सबसे ज़्यादा है, जिनकी उम्र सबसे ज़्यादा है, हम उनको अपने अपना लीडर बना लेंगे, तो इंडिया में ऐसा कहना सही होगा क्या? मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग बताते रहना, ठीक है। तो नहीं होगा बेटा, ठीक है, क्योंकि लीडरशिप अलग चीज़ होती है और एज अलग चीज़ होती है। ऐसा हो सकता है कि कोई एक ह्यूमन हो जिनकी एज हो 85 इयर्स ओल्ड, पर उनकी एज बहुत हो गई, पर वो अच्छे लीडर नहीं है। ऑन the other hand मान लो कोई एक ह्यूमन है, उनकी एज है 40 इयर्स ओल्ड और वो बहुत ही बढ़िया लीडर है, ठीक है। तो एज और लीडरशिप का कोई संबंध नहीं है, तो हम एज के हिसाब से लीडर्स को नहीं चुन सकते, ठीक है। क्या हम एजुकेशन के हिसाब से चुन सकते हैं लीडर को? क्या इंडिया में हमें ऐसा कह देना चाहिए कि जिसने भी सबसे ज़्यादा पढ़ाई कर रखी है इंडिया में, जो भी सबसे बढ़िया टॉपर है इंडिया के, उनको हम नेता बना देते हैं, क्या ये आइडिया सही रहेगा? सो, ये आइडिया भी सही नहीं रहेगा बेटा, क्योंकि अगेन पढ़ाई अपनी जगह है और लीडरशिप अपनी जगह। पढ़ाई करना अलग चीज़ है और एक अच्छा लीडर बनना कंप्लीटली डिफरेंट चीज़ है, ठीक है। इसीलिए आपने देखा होगा इलेक्शन में ना नेता बनने के लिए कभी कोई एजुकेशनल एलिजिबिलिटी की ज़रूरत नहीं होती। ऐसा कभी नहीं कहा जाता कि अगर आपको नेता बनना है तो पहले कॉलेज पार करो या कोई डिग्री ले लो, नहीं, हम कोई एजुकेशनल लिमिट लगाते ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमें पता है कि लीडरशिप और एजुकेशन का ज़्यादा संबंध नहीं है। ऐसा भी हो सकता है कि कोई एक इंसान है जिसने बिल्कुल पढ़ाई नहीं करी पर उसके पास बहुत अच्छी लीडरशिप स्किल है, ठीक है, बहुत अच्छे से वो लोगों को लोगों के साथ कनेक्ट कर पा रहे हैं, ठीक है। तो हम इस तरीके से भी अपने नेता को नहीं चुन सकते। सबसे ज़्यादा एज या फिर सबसे ज़्यादा एजुकेशन, ये सब देख के हम लोग अपने नेता को नहीं चुन सकते। तो अब हमारे पास और कोई चॉइस नहीं है, एक ही तरीका बचा, अगर हमें अपने लीडर को सेलेक्ट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इलेक्शन ही रखना पड़ेगा। चलो, तो अब ये क्वेश्चन क्लियर हो गया कि इलेक्शन की जरूरत क्या है, क्योंकि और कोई तरीका है नहीं हमारे पास अपने लीडर को सेलेक्ट करने का, ठीक है। चलो, अब जब इलेक्शन होता है बेटा, हम लोग कुछ चॉइसेस लेते हैं, ठीक है। इलेक्शन के टाइम पे we make a lot of choices, तो उन चॉइसेस के बारे में पढ़ते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे आएगा कि बताओ during election what are the choices a voter makes, तो उन चॉइसेस के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। पॉइंट वन, हम लोग चूज करते हैं कि हमारे लिए कानून कौन बनाएगा, ठीक है। तो इलेक्शन के टाइम पे हम लोग ये डिसाइड करते हैं कि हमारे लिए कानून कौन से लोग, किस टाइप के लोग बनाएंगे, ठीक है, ये क्लियर हो गया। Next, who will form the government and take major decision. हम डिसाइड करते हैं इलेक्शन के दौरान कि कौन गवर्नमेंट का पार्ट बनेगा और कौन हमारे लिए मेजर डिसीजंस को लेगा, ठीक है, ये भी हम डिसाइड करते हैं। नेक्स्ट, हम ये डिसाइड करते हैं कि कौन सी पार्टी के पॉलिसीज हमको ज़्यादा अच्छे लगे, किस पार्टी के पॉलिसीज को हम लोग अपने कंट्री में फॉलो कराना चाहते हैं, किस पार्टी के थ्रू हम लोग लॉ मेकिंग कराना चाहते हैं, ये सारी चीज़ें भी हम लोग इलेक्शन के दौरान चूज करते हैं, ठीक है। चलो, तो अब कुछ सिंपल लिस्ट है बेटा मिनिमम कंडीशंस की जो कि होनी चाहिए इलेक्शन में, तभी हम इलेक्शन को डेमोक्रेटिक कहते हैं, ठीक है। देखो, इलेक्शन तो कोई भी करा सकता है, ठीक है, इलेक्शन कराना एज सच कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई भी कंट्री करा सकती है, पर इलेक्शन को सही तरीके से कराना, ठीक है, जस्ट तरीके से, हर एक तरीके से, मतलब इंसाफ को फॉलो करके, जस्टिस को फॉलो करके इलेक्शन कराना, ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो कुछ मिनिमम कंडीशंस हैं, अगर ये कंडीशंस एक इलेक्शन में हमें देखने को मिल जाती है तो हम कहते हैं कि हाँ, बहुत बढ़िया इलेक्शन था ये, ये इलेक्शन डेमोक्रेटिक था, ठीक है। तो डेमोक्रेटिक इलेक्शन के कुछ रिक्वायरमेंट्स को जल्दी से देख लेते हैं। Point one, everyone should be able to choose, ठीक है, everyone should be able to choose का क्या मतलब है, सबके पास वोटिंग का हक होना चाहिए, ठीक है। अब मैं इस चीज का एक एग्जाम्पल देती हूँ। सो uh, पता है क्या सऊदी अरेबिया में क्या था, 2015 तक सऊदी अरेबिया में ऐसा था कि विमेन वोट नहीं दे सकती। ऐसा था कि अगर आप एक मैन हो तो आप जाओ वोट दो, कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर आप एक विमेन हो तो आपको वोट देना अलाउड नहीं है। तो ये तो गलत है ना, विमेन भी तो सिटीजन्स ही हुई, उनको भी हमें वोटिंग राइट देने चाहिए। तो एक डेमोक्रेटिक इलेक्शन में क्या होता है, डेमोक्रेटिक इलेक्शन में कहा जाता है कि सब लोग वोट दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, जैसे इंडिया में हमने एज लिमिट लगा रखी है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर कोई भेदभाव नहीं करना कि मेन दे सकते हैं वोट, विमेन नहीं दे सकते वोट, ये सारी चीजें हमको नहीं करनी है, सबको वोटिंग राइट दे दो, ठीक है। अच्छा, ऑन that note मुझे आप लोग बताना जरा कमेंट सेक्शन में कि इंडिया में मिनिमम एज क्या है वोट देने के लिए। I am sure आप सारे बच्चों को पता होगा, बट हाँ आप लोग मुझे बता दो कमेंट सेक्शन में कि मिनिमम एज क्या होती है वोट देने के लिए। सेकेंड मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या है ताकि एक इलेक्शन डेमोक्रेटिक हो, there should be something to choose from, ठीक है। हमारे पास बहुत बढ़िया बढ़िया ऑप्शंस होने चाहिए चूज करने के लिए, ठीक है। इनफैक्ट इलेक्शन में तो पता है क्या हो जाना चाहिए, इतनी सारी पार्टीज होनी चाहिए और हमें लगना चाहिए कि हर एक पॉलिटिकल पार्टी बहुत ही बढ़िया, हमें समझ ही ना आए किसको वोट करना। तो ऐसा कभी इलेक्शन में हो, मजा आ जाए, ठीक है। तो जो नेक्स्ट कैटेगरी है, नेक्स्ट पॉइंट है, उसमें आपको ये बताया जा रहा है कि एक डेमोक्रेटिक इलेक्शन में हमारे पास रियल चॉइस होती है, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। ऐसा नहीं कि एक ही पॉलिटिकल पार्टी है और बार-बार वही जीते जा रही है, नहीं, रियल चॉइस होती है हम लोगों के हाथ में, वोटर्स के हाथ में, एक डेमोक्रेटिक इलेक्शन के दौरान। नेक्स्ट, जो इलेक्शन है उसे रेगुलर इंटरवल में होना चाहिए, ठीक है। इसका क्या मतलब है, कई बार पता है क्या होता है, इलेक्शन हो गया, ठीक है, हमने जिसको पसंद करा वही लीडर बन गए, जिनको हमने वोट करा वही लीडर बन गए, और उसके बाद इलेक्शन ही नहीं होता। अब ये तो गलत है ना, क्योंकि पता है कई बार क्या होता है, हम लोग जब वोट दे रहे होते हैं हमको लगता है कि हम बहुत ही बढ़िया इंसान को वोट दे रहे हैं, पर अगले पांच साल जब हम उस इंसान के एक्शंस को देखते हैं हमको लगता है कि नहीं, हमने गलती कर दी, ठीक है। ऐसा कई बार होता है कि डिसीजन हमारा ही होता है, पर फ्यूचर में जाके हमको लगता है कि ये डिसीजन हमने गलत ले लिया, ठीक है। तो इसीलिए हमें रेगुलर इंटरवल्स में बार-बार मौका मिलना चाहिए फिर से वोट करने का। ओके, इसका मैं एक एग्जांपल देती हूँ आपको आ, कि डिसीजन हमारा ही होता है पर हमको फ्यूचर में जाके रियलाइज होता है कि हमने गलती कर दी। जैसे मान लो कल आपका एग्जाम है, आपको पता है कि आपको रिवीजन करनी चाहिए, पर आपने क्या सोचा कि बहुत पढ़ाई कर ली, ठीक है, सब कुछ समझ लिया, सारे One-Shot रिविजन्स देख लिए, अब मैं थोड़ा सा टीवी देख लेता हूँ। आपने टीवी देखा मस्त, अगले दिन आप गए एग्जाम देने के लिए, पहला क्वेश्चन देखते ही आपको समझ आ गया थोड़ी सी पढ़ाई कर लेनी चाहिए थी, ठीक है, मैंने सब कुछ पढ़ रखा था पर मुझे रिवाइज कर लेना चाहिए था। तो ऐसे में क्या है, डिसीजन आपका ही था कि रिवीजन नहीं करना, टीवी देखना है, पर फ्यूचर में जाके आपको पता लगा कि मेरा डिसीजन गलत था। ऐसा हम वोटर्स के साथ भी हो जाता है, हम लोग वोट दे देते हैं जोश जोश में, पर फ्यूचर में जाके हमको लगता है कि गलती कर दी हमने, ठीक है, कहीं हम रह गए, तो हमें बार-बार मौका मिलना चाहिए फिर से इलेक्शन का, ताकि हम अपनी गलतियों को ठीक कर पाए। ऐसा नहीं करना कि एक बार इलेक्शन करा और फिर उसे छोड़ दिया कि हाँ अब यही नेता रहेंगे हमेशा के लिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। Next, the candidate preferred by people should get elected. इसका क्या मतलब है? एक ऐसे कैंडिडेट जिनको हम लोग पसंद करते हैं उन्हीं को पावर में आना चाहिए। ऐसा नहीं होता कभी डेमोक्रेटिक इलेक्शन में कि जिसको सब, जिससे सब नफरत करते हैं वो इंसान लीडर बन गया, ठीक है। जिनको सारी जनता पसंद करती है, जिनको जनता वोट दे रही है, उन्हीं को ही लीडर बनना चाहिए, ठीक है। तो वोटिंग उस तरीके से होनी चाहिए, ठीक है। फिफ्थ कंडीशन क्या है? Election should be conducted in free and fair manner, ठीक है, फ्री और फेयर तरीके से, ठीक है, कोई करप्शन नहीं होना चाहिए, ठीक है, कुछ गलत तरीका, कोई डर्टी ट्रिक, कोई पॉलिटिकल डर्टी ट्रिक वगैरह यूज नहीं होनी चाहिए, फ्री एंड फेयर तरीके से इलेक्शन होना चाहिए, ठीक है। तो अगर ये सारे पॉइंट्स फॉलो हो रहे हैं तो हम कहते हैं कि ये जो इलेक्शन है ये डेमोक्रेटिक है। ओके, चलो तो एक टॉपिक हमारा फिनिश हो गया है। अब हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक को कवर कर रहे हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है? Is it good to have political competition? इसका क्या मतलब है? इलेक्शन के दौरान बेटा आपको पता ही है, आ, आप लोग मतलब न्यूज़ वगैरह में भी सुनते होंगे, अलग-अलग जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो जाती हैं, ठीक है। तो क्या ये कंपटीशन का स्पिरिट जो होता है इलेक्शन के दौरान, क्या ये कॉम्पिटिटिव स्पिरिट रखना सही है या गलत है, ये आपसे पूछा जा रहा है। Is it good to have political competition? वैसे तो अभी हम पढ़ने ही वाले हैं, ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस कर ही लेंगे, पर हाँ आप बच्चों को क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि कंपटीशन, पॉलिटिकल कंपटीशन होना अच्छा है या नहीं है, ठीक है, ये आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना मुझे। चलो तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो क्लियरली बेटा कंपटीशन के कुछ डीमेरिट्स होते हैं, कुछ नुकसान होते हैं, ठीक है। सो पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में जब कंपटीशन बहुत ज्यादा होता है तो क्या होता है, फैक्शनलिज्म स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। जैसे मान लो एक सोसाइटी है तो सोसाइटी के लोग ही आपस में लड़ने लग जाते हैं कि नहीं बीजेपी सबसे बेस्ट है, दूसरे लोग बोल रहे हैं कि नहीं कांग्रेस सबसे बेस्ट है। तो हम लोग आपस में कहीं ना कहीं डिवाइड हो जाते हैं, बट जाते हैं इलेक्शन के दौरान, ठीक है। तो इलेक्शन कंपटीशन का एक डीमेरिट, एक नुकसान ये है कि हम लोग, हम लोगों के बीच में एक डिवीजन क्रिएट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, अक्सर क्या होता है, पार्टी पॉलिटिक्स के बारे में आप सुनते होंगे कि लोग कंप्लेन करते हैं कि इलेक्शन के दौरान पॉलिटिक्स बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। तो पार्टी पॉलिटिक्स, डर्टी ट्रिक्स, ये सारी चीजें इंक्रीज हो जाती हैं इलेक्टोरल कंपटीशन के दौरान। ठीक है, और अब आप सोच रहे होगे कि अगर कंपटीशन अच्छा नहीं है तो हम करवा ही क्यों रहे हैं। ठीक है, अगर इलेक्शन में कंपटीशन होना अच्छा नहीं है, मैम ने अभी कुछ डीमेरिट्स बताए, तो हम करवा ही क्यों रहे हैं इलेक्शन। ठीक है, हम करवा ही क्यों रहे हैं ऐसे कंपटीशन। तो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे बेटा, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के लोग थे, उनको भी पता था ये, उनको भी पता था कि इलेक्टोरल कंपटीशन जो है उसमें कहीं ना कहीं नुकसान भी है, पर उन्होंने एक बढ़िया तरीका ढूंढा इलेक्टोरल कंपटीशन को अच्छे तरीके से कराने के लिए। ठीक है, तो अगर हम एक रियलिस्टिक सोसाइटी को सोचें तो रियलिस्टिक सोसाइटी में पता है क्या होता है, जैसे हमको लगता है कि हर एक नेता सोचते हैं कि मुझे पोजीशन में इसलिए आना है क्योंकि मुझे अपने कंट्री को डेवलप करना है, है ना, हमें ऐसा लगता है। और हाँ, काफ़ी सारे ऐसे लीडर्स होते भी हैं जिनके दिमाग में चलता है कि मुझे नेता सिर्फ इसलिए बनना है क्योंकि इंडिया को डेवलप करना है, है ना। पर एट द सेम टाइम बहुत सारे ऐसे लीडर्स भी होते हैं जो सोचते हैं कि मुझे नेता इसलिए बनना है ताकि मैं पॉलिटिकली और उठ पाऊं, ठीक है, ताकि मेरा करियर और अच्छे से डेवलप हो पाए, मुझे इसीलिए नेता बनना है। ठीक है, तो हमको पता था, हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के लोगों को पता था कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कहीं ना कहीं करियर के थ्रू मोटिवेटेड हैं। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट मेकर्स ने सोचा कि हम लोग एक रिवॉर्ड और पनिशमेंट का सिस्टम क्रिएट करते हैं। अगर आप एक अच्छे इंसान हो जो पॉलिटिक्स में आ रहा है तो हम उनको रिवॉर्ड देंगे, ठीक है, कोई प्राइज देंगे। पर अगर आपकी बुरी सोच है और आप पॉलिटिक्स में फिर भी आना चाह रहे हो तो आपको पनिशमेंट दिया जाएगा। ठीक है, तो ये हमने एक सिस्टम क्रिएट करा कि अगर कोई गलत इंसान पॉलिटिक्स में आ रहा है तो उनको पनिश किया जाएगा, कोई बढ़िया इंसान आ रहा है पॉलिटिक्स में तो हम उनको रिवॉर्ड देंगे। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसा कभी न्यूज़ में आया तो नहीं है कि हम किसी को रिवॉर्ड या पनिशमेंट दे रहे हैं। कौन देता है ये रिवॉर्ड, कौन देता है ये punishment? The answer is simple, the people. ठीक है, हम लोग ही लोगों को पनिशमेंट देते हैं, हम लोग ही लोगों को रिवॉर्ड देते हैं। कैसे देते हैं हम लोग आ, दूसरों को रिवॉर्ड और पनिशमेंट, जरा ये जल्दी से समझ लेते हैं। ठीक है, मान लो कोई ऐसे इंसान नेता बने जिन्होंने पांच साल बहुत बढ़िया तरीके से काम करा, ठीक है, तो ऐसे में क्या होगा, हम उनको रिवॉर्ड देंगे। कैसे रिवॉर्ड देंगे? अगली बार जब इलेक्शन होगा फिर से हम लोग उनको वोट देंगे, है ना, तो ये हमारा रिवॉर्ड हुआ। अब मान लो कोई एक ऐसे नेता बने हैं, कोई एक ऐसा इंसान नेता बन गया है जो आ, मतलब बहुत ही बेकार नेता है, ठीक है, उन्होंने कंट्री के लिए कुछ नहीं करा, ऐसे में हम उनको पनिश करेंगे। कैसे करेंगे पनिश? जब अगली बार इलेक्शन होगा कोई उनको वोट ही नहीं देगा। तो इस तरीके से हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने हमारे हाथ में पावर दे दी कि जो लोग आपको बढ़िया लग रहे हैं उनको वोट दो, अगर कोई बढ़िया नहीं लग रहा मत दो उनको वोट। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग रिवॉर्ड और पनिशमेंट को फॉलो करते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर करियर ओरिएंटेड हैं तो वो क्या करेंगे, हम लोगों के लिए काम करना स्टार्ट कर देंगे।
चाहे वो ये ना चाहते हो कि इंडिया का डेवलपमेंट हो, वो ये तो चाहेंगे ना कि उनका डेवलपमेंट हो, तो उनके डेवलपमेंट के चक्कर में वो इंडिया का डेवलपमेंट करेंगे, ये सोच के कि अगर मैं पाँच साल अच्छे से काम करूंगी तभी मुझे फ्यूचर में वोट मिलेगा फिर से। ठीक है, तो इस तरीके का हमने सिस्टम बनाया। आप देखोगे कि मार्केट में भी अक्सर ऐसा ही होता है। ठीक है, मार्केट में जैसे अगर मान लो किसी ने कोई मार्केट खोली है, बहुत ही बढ़िया मार्केट है, पर वो जो इंसान है मार्केट में, जो पर्सन है जो सेल कर रहे हैं चीज़ों को, वो बहुत ही रूड है, किसी से अच्छे से बात ही नहीं करते, तो उनका बिजनेस ही नहीं हो पाएगा, है ना, लोग उनसे नफरत करने लगेंगे। तो वो जो मार्केट में जो सेलर होंगे वो अपने फायदे के लिए ही हंस हंस के अच्छे से लोगों से बात करना स्टार्ट कर देंगे, ये सोच के कि मुझे लोग नहीं पसंद पर फिर भी मैं अच्छे से हंस के बात करूंगा क्योंकि इसमें मेरा ही फायदा है, मैं ही पैसे कमा रहा हूँ। ठीक है, तो ये सिस्टम हमने अपने पॉलिटिक्स में भी आ, करके देखा है। चलो, सो I hope यहाँ तक सारे बच्चों को क्लियर हो गया है। एंड ये एक कार्टून है बेटा, मैंने सोचा कि इसको भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको पता चल जाए कि इलेक्शन के दौरान किस टाइप का माहौल होता है। तो आपको दिख रहा है इस इमेज में कि एक कॉमन पर्सन है, उन्होंने नेता को मतलब ऐसे उल्टा पकड़ रखा है, उनको मतलब डरा रहे हैं। तो जो नेता है वो कह रहे हैं, उनके पास देखो एक बोर्ड था हाथ में कि वोट दो मुझे, तो नेता कह रहे हैं कि मेरे पास बहुत बड़ी बड़ी अनाउंसमेंट्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी पॉलिसीज हैं, ठीक है, बहुत सारा पावर है। तो ये कॉमन इंसान कह रहे हैं कि चाहे जो भी हो तुम्हारे पास, वोट मेरे पास है, ठीक है, मैं वोट दूंगा, तो इसीलिए असली पावर हम लोगों के पास है, ये इस कार्टून में दिखाया जा रहा है। चलो, सो I hope यहाँ तक आप बच्चों को सब कुछ अच्छे से क्लियर हो गया है। तो अब हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है? What is our system of election. हमारे यहाँ सिस्टम ऑफ इलेक्शन कैसा होता है, ठीक है। सो अगर हम अपने इलेक्शन, इंडिया के इलेक्शन की बात करें तो हमारे यहाँ हम बात करेंगे इस चैप्टर में लोकसभा की और विधानसभा की, ठीक है। तो लोकसभा और विधानसभा के जो इलेक्शन है वो रेगुलरली होते रहते हैं, हर पांच साल में लोकसभा और विधानसभा के इलेक्शंस होते हैं। तो ये एक इमेज है बेटा, इसको हम जरा जल्दी से देख लेते हैं ताकि हमको आइडिया लग जाए कि लेजिस्लेटिव सिस्टम हमारे इंडिया का कैसा है, ठीक है। तो लेजिस्लेटिव सिस्टम मतलब लेजिस्लेचर का क्या मतलब होता है, ठीक है, लेजिस्लेचर का क्या मतलब होता है, इंडिया में ऐसे लोग जो हमारे लिए रूल्स बना रहे हैं। ओके, सो लेजिस्लेचर को हम दो सेक्शंस में डिवाइड कर सकते हैं। एक है यूनियन लेजिस्लेचर, मतलब जो पूरे कंट्री के लिए लेजिस्लेचर करते हैं, और एक है स्टेट लेजिस्लेचर। स्टेट लेजिस्लेचर मतलब हर एक स्टेट में अलग अलग लेजिस्लेचर होते हैं।
यूनियन लेजिस्लेचर के पार्ट कौन कौन है? प्रेसिडेंट, लोकसभा, राज्यसभा। ठीक है, लोकसभा राज्यसभा आपको पहले से ही पता होगा। प्रेसिडेंट में लोग थोड़ा सा कंफ्यूज रहते हैं, तो याद रखना प्रेसिडेंट भी हमारे यूनियन लेजिस्लेचर के पार्ट हैं, पार्लियामेंट के पार्ट होते हैं, कंपोनेंट होते हैं प्रेसिडेंट। ठीक है, स्टेट लेजिस्लेचर के कंपोनेंट्स की बात करें तो क्या होता है? गवर्नर और लेजिस्लेटिव असेंबली जिसको विधानसभा कहा जाता है, और लेजिस्लेटिव काउंसिल जिसको विधान परिषद कहा जाता है। तो ये हमारा पूरा लेजिस्लेटिव स्ट्रक्चर है। क्योंकि हम इतना कुछ पढ़ रहे हैं इस चैप्टर में इलेक्शन से रिलेटेड, वोट से रिलेटेड, तो हमें अपना बस स्ट्रक्चर थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। ठीक है, तो अगर हम लोकसभा इलेक्शन की बात करें, लोकसभा इलेक्शन के दौरान क्या होता है, हम इंडिया को 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, अब ये कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या होता है? ठीक है, थोड़ा अलग सा वर्ड लग रहा होगा, कॉन्स्टिट्यूएंसी जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, मान लो ये आपका पूरा इंडिया है। इलेक्शन के दौरान क्या होता है, पूरे इंडिया में साथ में इलेक्शन कराना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो हम लोग क्या करते हैं, इलेक्शन के दौरान हम लोग इंडिया को छोटे-छोटे हिस्सों में बांट देते हैं। ठीक है, मान लो हमने छोटे-छोटे हिस्सों में बांट दिया, तो ये जो छोटे-छोटे हिस्से हैं जिनमें हमने इंडिया को बांट दिया है इलेक्शन के दौरान, इन छोटे हिस्सों को, छोटे पोर्शन को हम कॉन्स्टिट्यूएंसी कहते हैं। ठीक है, तो जब लोकसभा का इलेक्शन होता है 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में हम अपने कंट्री को बांट देते हैं। हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में क्या होता है, रिप्रेजेंटेटिव्स आते हैं। ठीक है, तो हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में इलेक्शन होता है और हम लोग किसी ना किसी मेंबर को वोट करते हैं। जो भी जीतता है वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन जाते हैं। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को ही हम लोग एमपी कहते हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने सुना होगा ना न्यूज़ वगैरह में कि एमपी ने ये बोल दिया, एमपी ने ऐसा किया वैसा किया। तो एमपी का मतलब क्या होता है, ऐसे इंसान जो पार्लियामेंट के मेंबर हैं। ओके, चलो अब हमारे कॉन्स्टिट्यू-, कॉन्स्टिट्यूशन में कहा जाता है कि हर एक वोट की इक्वल वैल्यू होनी चाहिए, है ना। ये हमने पढ़ा है कि हर एक वोट की इक्वल वैल्यू होनी चाहिए, ये हमारे संविधान में, कॉन्स्टिट्यूशन में कहा जाता है। तो इसीलिए हम लोग कॉन्स्टिट्यूएंसीज को ना ऐसी अपनी मर्जी से नहीं बांट देते। हम कोशिश करते हैं कि अगर हमने इंडिया में 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाई हैं तो सारे कॉन्स्टिट्यूएंसीज में अप्रॉक्सीमेटली लगभग सेम पॉपुलेशन रहे। ये हम कोशिश करते हैं कि जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाए सारे कॉन्स्टिट्यूएंसीज में लगभग सेम पॉपुलेशन रहे, इस चीज की हम कोशिश करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज। आपने सुना होगा ये टर्म रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज, या फिर आपने ऐसे सुना होगा रिजर्वेशन, है ना, रिजर्वेशन सुना होगा आपने। तो क्या मतलब होता है रिजर्वेशन का?
हमने अपने हिस्ट्री में पढ़ा है बेटा कि हमने आ, अपने हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा भेदभाव करा है ना। हम लोग कास्ट सिस्टम फॉलो करते थे, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब, ऐसे हम लोगों को बहुत ज़्यादा भेदभाव करते थे उनके साथ। इनफैक्ट लोअर कास्ट में ही कुछ लोगों को हम लोग अनटचेबल्स कहते थे एंड अनटचेबल्स के साथ हमने इतना बुरा ट्रीटमेंट किया थ्रू आउट हिस्ट्री, उनको टेम्पल्स जाने का मौका नहीं मिलता था, आ, है ना। अगर विलेज में कोई वेल है जहाँ से सारे लोग पानी पी रहे हैं तो उनको उस वेल से पानी पीना हम लोग अलाउ नहीं करते थे। तो ऐसे हमने बहुत ज़्यादा भेदभाव करा। तो बाकी सब जब इंडिया में डेवलप कर रहे थे, S C S T lower caste के लोग बेचारे डेवलप नहीं कर पाए, उनका सारा टाइम हमसे लड़ने में चला गया कि नहीं हमको भी इक्वल हक चाहिए, ठीक है। तो आज के डेट में हम लोग क्या करते हैं, क्योंकि हिस्ट्री में उन्हें सप्रेस किया गया, उनको हमने थोड़ा रेस में दबा के रखा, सप्रेस करके रखा, तो आज के डेट में उनको इक्वल स्टैंडिंग्स देने के लिए हम लोग रिजर्वेशन देते हैं। रिजर्वेशन का क्या मतलब होता है, जैसे इंग्लिश में रिजर्वेशन का क्या मतलब है, मान लो आ, पांच सीट है, मैं वहां पहले पहुंच गई सीट पे और मैंने अपना बैग साइड में रख दिया और मैंने कहा कि नहीं इस सीट में मेरा ही स्टूडेंट बैठेगा, ठीक है, मेरे स्टूडेंट्स आने वाले हैं वो इसी सीट पे बैठेंगे, कोई और यहाँ नहीं बैठ सकता। तो सेम होता है रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, ऐसा कह देना कि ये जो पोजीशन है ये सिर्फ एससी या फिर एसटी के लोग ही यूज कर सकते हैं, कोई और कम्युनिटी के लोग इस पोस्ट को यूज नहीं कर सकते, ठीक है, इसे हम रिजर्वेशन कहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, वोटर्स लिस्ट। रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसीज हो गया, सबको समझ आ गया। नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, वोटर्स लिस्ट। वोटर्स लिस्ट का क्या मतलब होता है, इलेक्शन के कुछ दिन पहले, इलेक्शन डे से कुछ दिन पहले एक लिस्ट निकलती है और उस लिस्ट में बेटा उस कॉन्स्टिट्यूएंसीज के सारे लोगों के नाम लिखे होते हैं जो कि एलिजिबल है वोट देने के लिए, ठीक है। तो अगर आपकी एज 18 अबव भी है तो आपका नाम वोटर्स लिस्ट में डेफिनेटली होना चाहिए, तभी आप अगले दिन, मतलब जब भी इलेक्शन है उस दिन जाके वोट दे सकते हो, ठीक है। तो वोटर्स लिस्ट नाम से क्या लग रहा है, एक लिस्ट है वोटर्स की, तो एक लिस्ट है जिसमें सारे वोटर्स का नाम लिखा है उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो एलिजिबल हैं, जो जाके वोट दे सकते हैं। इसी वोटर्स लिस्ट को हम लोग इलेक्टोरल रोल भी कहते हैं। और वोटर्स लिस्ट जो है वो अपडेट होता रहता है, ठीक है। तो गवर्नमेंट का काम होता है वोटर्स लिस्ट निकालना और हर इलेक्शन के टाइम पे ये लिस्ट अपडेट होती रहती है। क्यों अपडेट करने की जरूरत है? क्योंकि हर पांच साल के बाद ऐसा होता होगा ना कि अब बहुत सारे नए वोटर्स आ गए, बहुत सारे लोग होते हैं, बच्चे होते हैं जो 18 इयर्स के हो गए, जो अब वोट दे सकते हैं, तो उनका भी नाम उस लिस्ट में ऐड करना होता है। बहुत सारे लोग होते हैं जिनकी डेथ हो जाती है, है ना, तो उनका नाम लिस्ट में से हटाना होता है। तो ये सब करना अपनी गवर्नमेंट का काम होता है।
ठीक है, सम क्रिमिनल्स एंड पर्सन, कुछ क्रिमिनल्स और कुछ ऐसे लोग जिनका अनसाउंड माइंड है, ठीक है, जिन जो मेंटली ठीक नहीं है, उनको हम मना कर देते हैं कि आप लोग वोट नहीं दे सकते। पर हाँ, अगेन ये बहुत ज़्यादा रेयर सिचुएशंस में होता है कि हम लोग लोगों को मना कर दें कि आप वोट ही नहीं दे सकते। ठीक है, चलो तो यहाँ तक हमने वोटर्स लिस्ट के बारे में भी काफ़ी कुछ समझ लिया है। नेक्स्ट हमें क्या समझना है, एपिक। ठीक है, एपिक क्या होता है ये ज़रा हम जल्दी से समझ लेते हैं। सबसे पहले एपिक की फुल फॉर्म याद कर लो, इलेक्शन फोटो आइडेंटिटी कार्ड। ठीक है, तो ये क्या है, जब हम लोग वोट देने जाते हैं ना तो हमारे पास कोई आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए। ठीक है, जैसे अगर वोटर्स लिस्ट में लिखा है कि अनुष्या वोट दे सकती है, तो मुझे कोई प्रूफ देना पड़ेगा कि हाँ मैं अनुष्या ही हूँ, मुझे वोट देने दो। ठीक है, तो मेरे पास होना चाहिए EPIC, election photo identity card. ये कार्ड मैं दिखाऊंगी तभी मुझको अलाउ किया जाएगा कि हाँ हम लोग जाके वोट दे सकते हैं। तो ये एक आइडेंटिटी प्रूफ की तरह है। आ, कुछ एरियाज में क्या होता है, ऐसा कह दिया गया है कि एपिक जो है मैंडेटरी नहीं है, आप कोई और आइडेंटिटी प्रूफ दिखा दो, पर हाँ ये मेन आइडेंटिटी प्रूफ है जिसको फॉलो किया जाता है, एपिक कहते हैं। फुल फॉर्म याद कर लेना, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि एपिक की फुल फॉर्म बताओ। इलेक्शन फोटो आइडेंटिटी कार्ड हम इसको कहते हैं। ठीक है, चलो तो अब हमने वोटर्स के बारे में तो बहुत कुछ पढ़ लिया है ना, जो लोग वोट देने जाते हैं उनके बारे में बहुत कुछ पढ़ लिया। अब हम थोड़ा कैंडिडेट के बारे में डिस्कस करते हैं। कैंडिडेट मतलब अगर आप लोग चाहते हो कि आपको इलेक्शन में एक नेता बनना है, पार्ट लेना है और नेता बनना है, तो उस इंसान को कैसा होना चाहिए, इस चीज के बारे में हम थोड़ा डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो देखो वोट देने के लिए कम से कम हमारी एज होनी चाहिए 18। ठीक है, ये क्वेश्चन मैंने क्लास के बीच में पूछा था, सो आई होप सारे बच्चों ने 18 ही कहा, मिनिमम 18 होनी चाहिए। पर अगर आपको कैंडिडेट बनना है, इलेक्शन में पार्ट लेना है, तब आपकी मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए, 25। ठीक है, वोटर के लिए मिनिमम 18, कैंडिडेट के लिए मिनिमम 25। ठीक है, तो वैसे कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं कि अगर आपका बहुत ज़्यादा कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड रहा है, ठीक है, तो ऐसे में हम लोग मना कर देते हैं कि आ, नहीं ये जो पर्सन है इनको हम अलाउ नहीं कर रहे कि ये इलेक्शन में खड़े हो सकते हैं। ठीक है, तो हर एक ऐसा इंसान जो कि इलेक्शन में कंटेस्ट करना चाहते हैं उनको क्या करना पड़ता है, एक फॉर्म भरना पड़ता है। ठीक है, तो अगर आपको इलेक्शन में पार्ट लेना है, जब आपकी एज हो जाएगी तो आप क्या करोगे, नॉमिनेशन फॉर्म भरोगे और साथ ही साथ थोड़े से पैसे देने पड़ते हैं जिसको हम कहते हैं सिक्योरिटी डिपॉजिट। ठीक है, फॉर्म भरना होता है और थोड़े से पैसे देने होते हैं। हाल ही में हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने कहा है कि अगर आप कैंडिडेट बनना चाहते हो इलेक्शन में तो आपको हमें कुछ डिटेल्स बतानी होंगी। ठीक है, उन डिटेल्स के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। पहली डिटेल आप क्या बताओगे अगर आपको नेता बनना है, तो पहली डिटेल जो आपको बतानी होगी वो ये है कि क्या आपके ऊपर कोई क्रिमिनल केस पेंडिंग है।
है ना। लोगों का हक है, पब्लिक का हक है कि उनको ये पता लगे कि क्या कोई क्रिमिनल केस पेंडिंग चल रही है आपके ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट आपको बताना होगा आपके एसेट्स एंड लाइबिलिटीज क्या हैं। एसेट्स में आ जाता है कि आपके पास जमीन कितनी है, घर कितने हैं, प्रॉपर्टी क्या है, ठीक है। आपको लोगों को बताना पड़ेगा कि आपके एसेट्स कितने हैं और आपके लाइबिलिटीज क्या क्या हैं। लाइबिलिटीज मतलब क्या आपने कोई बहुत ज़्यादा लोन ले रखा है, लोन में डूबे हुए हो, ये सारी चीज़ें आपको लोगों को बतानी पड़ेंगी। और कई बार पता है लोग क्या करते हैं, उनके पास खूब सारा पैसा होता है तो वो उनको पता है कि उनको इलेक्शन में पार्ट लेना है, गरीब लोगों से भी उनको वोट लेने हैं, तो वो अपने आप को बहुत ज़्यादा रिच नहीं दिखाना चाहते, तो वो अपने नाम पे ज़मीन नहीं खरीदते, वो अपने मदर, फादर, ब्रदर, सिस्टर इन सब के नाम पे ज़मीन खरीद लेते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने उसका भी सोल्यूशन निकाल रखा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अपने एसेट्स और लाइबिलिटीज तो बताओ, साथ ही साथ अपने फैमिली के भी एसेट्स और लाइबिलिटीज बताओ, साथ ही साथ अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बताओ, ठीक है, आपने पढ़ाई कितनी कर रखी है ये भी बताओ। अगेन मैंने आप बच्चों को बताया कि हमने ऐसी कोई लिमिट नहीं लगा रखी कि अगर आपने डिग्री नहीं करा तो वो आप नेता नहीं बन सकते, ऐसा कुछ हमने लिमिट नहीं लगा रखी। पर हम इस इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं क्योंकि जनता को पता होना चाहिए कि हमारे जो लीडर्स हैं उनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है। ओके, चलो तो अब हमने ये भी समझ लिया। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, इलेक्शन कैंपेन, ठीक है। इलेक्शन कैंपेन क्या होता है ये हम समझते हैं। तो इस टाइप की इमेजेस बेटा आपने टीवी वगैरह पे बहुत देखी होगी इलेक्शन के दौरान, ठीक है। कोई नेता है, कार वार के ऊपर बैठे हुए हैं, ठीक है, ऐसे वेव करते हुए जा रहे हैं, खूब माला वगैरह डाल रखी है। तो ये जो सिचुएशन होती है ना, इसको हम कैंपेन कहते हैं, ठीक है। तो कैंपेन का मेन मकसद क्या होता है, लोगों को मनाना कि आप हमको क्यों वोट दो, ठीक है। तो अगर मैं कल को कोई मान लो मैं नेता बनने जा रही हूँ तो क्या होगा, मुझे आप लोगों को मनाना पड़ेगा ना कि मुझको वोट क्यों देना चाहिए आप बच्चों को। तो ये करना होता है इलेक्शन कैंपेन में। इलेक्शन कैंपेन में क्या होता है, लोगों को मनाना होता है कि हमको वोट क्यों दिया जाए। अक्सर जो कैंपेनिंग पीरियड है वो टू वीक पीरियड होता है, ठीक है। सो, जब पोलिंग डेट का पता लग जाता है, वोटिंग डे का पता लग जाता है, उसके बाद टू वीक्स तक का टाइम दिया जाता है इलेक्टोरल कैंपेन करने का, ठीक है। पर ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ टू वीक्स के अंदर अंदर ही सारी कैंपेनिंग करनी है, ज़्यादातर मेन कैंपेनिंग टू वीक्स के अंदर होती है। पर अक्सर लोग लोगों को जैसे थोड़ा बहुत आइडिया होता है ना कि इलेक्शन टाइम कब आएगा, तो लोग कुछ मंथ्स पहले ही अपनी तैयारी शुरू कर लेते हैं, ठीक है। इलेक्शन कैंपेन के टाइम पे पता है क्या होता है, हमारे जो लीडर्स हैं वो बहुत कैची कैची स्लोगन्स यूज करते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया स्लोगन्स यूज करते हैं ताकि हम जो लोग हैं हम उनके स्लोगन्स को सुने और हमें मतलब स्लोगन सुनते ही पता चल जाए कि उनका मेन मकसद क्या है। तो ऐसे कुछ मेजर पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिनके बहुत ही बढ़िया फेमस स्लोगन्स रहे हैं, तो उन स्लोगन्स को हम जरा डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो ये बात है 1971 की। 1971 में कांग्रेस पार्टी में इंदिरा गांधी जी लीडर थी, तो उन्होंने एक स्लोगन दिया था, गरीबी हटाओ। ठीक है, गरीबी को हटाओ, रिमूव पावर्टी, बहुत ही फेमस स्लोगन है जो कि इंदिरा गांधी जी ने उस टाइम पे दिया था। ठीक है, नेक्स्ट जो जनता पार्टी है, ठीक है, उस टाइम पे उनके लीडर थे जयप्रकाश नारायण जी, एंड इन्होंने 1977 में जो स्लोगन यूज करा था वो था सेव डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी को बचाओ। ऐसा क्या चल रहा था वैसे कि उनको ये नारा लगाना लग गया, लगाना पड़ा कि डेमोक्रेसी को बचाने की जरूरत है। ठीक है, उस टाइम पे हमारे कंट्री में बहुत ज़्यादा इमरजेंसी लगाई जा रही थी। ठीक है, स्टेट्स के ऊपर इमरजेंसी इम्पोज की जा रही थी। तो जो जयप्रकाश नारायण जी, उन्होंने कहा कि ये गलत है, ये डेमोक्रेसी के स्पिरिट के खिलाफ है, सो सेव डेमोक्रेसी स्लोगन उन्होंने यूज करना स्टार्ट करा। नेक्स्ट हम देखते हैं कि जो वेस्ट बंगाल असेंबली इलेक्शंस हुए थे 1977 में, उस टाइम पे स्लोगन यूज किया जाता था लैंड टू द टिलर। ठीक है, land to the tiller slogan उनका था। नेक्स्ट हम देखते हैं कि एक स्लोगन था protect the self respect of the Telugus, Telugus की सेल्फ रिस्पेक्ट को प्रोटेक्ट करने की जरूरत है। एन टी रामाराव ने ये स्लोगन यूज करना स्टार्ट करा था। तेलुगु देशम पार्टी, इस पार्टी के लीडर थे वो। आंध्र प्रदेश असेंबली इलेक्शन 1983 में इस स्लोगन को यूज किया गया था। ठीक है, चलो, तो अक्सर क्या होता है डेमोक्रेसी में हम लोगों को छूट बहुत ज्यादा देते हैं, फ्रीडम बहुत ज्यादा देते हैं, है ना। तो डेमोक्रेसी में हम लोग क्या कहते हैं, हम कैंडिडेट्स को कहते हैं कि आपको जिस तरीके से इलेक्शन करना है कर लो, हम ज्यादा आपको परेशान नहीं करेंगे। पर फिर भी हमें कहीं ना कहीं रूल्स बनाने की जरूरत पड़ जाती है। ठीक है, बिना रूल्स के हमारा काम अच्छे से हो नहीं पाता, तो थोड़े बहुत रूल्स की जरूरत पड़ जाती है। समटाइम्स it is necessary कि हम रूल्स बनाएं ताकि सब लोग फेयर तरीके से, बढ़िया तरीके से इलेक्शन में पार्ट ले पाएं। ठीक है, तो कुछ चीजें हैं जो कि हम लोग अलाउ नहीं करते इलेक्शन के टाइम पे, जैसे कि पॉइंट वन, ब्राइब और थ्रेटन वोटर्स। ठीक है, आप किसी को ब्राइब नहीं कर सकते, ऐसा नहीं कह सकते कि यार मुझे वोट दे दो मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दूंगा कल। ठीक है, ये करना अलाउड नहीं है। At the same time you can not threaten people. ठीक है, आप लोगों से ऐसा नहीं कह सकते कि मुझे वोट दो वरना मैं तुम्हें संभाल लूंगा, मार दूंगा, पीट दूंगा, ये सब कहना अलाउड नहीं है। ठीक है, appeal to them in the name of caste और रिलीजन, कास्ट के नाम पे वोट मांगना, रिलीजन के नाम पे वोट मांगना, ये सब अलाउड नहीं है। ठीक है, गवर्नमेंट रिसोर्सेज को यूज नहीं करना इलेक्शन कैंपेन के दौरान। ठीक है, तो जब कैंपेन चलता है तो कुछ लोग रूलिंग पार्टी के होते हैं, है ना, जैसे आ, अभी फिलहाल बीजेपी रूलिंग पार्टी है तो उनके पास गवर्नमेंट रिसोर्सेज हैं क्योंकि वो गवर्नमेंट का पार्ट है, पर कैंपेनिंग में वो गवर्नमेंट रिसोर्सेज को यूज नहीं कर सकते, ठीक है। गवर्नमेंट के पैसों को यूज करना, गवर्नमेंट के व्हीकल्स को यूज करना, ये सब अलाउ नहीं किया जाता, ठीक है। नेक्स्ट हमने लिमिट लगा रखी है, ठीक है, एक लिमिट है कि हम कितने पैसे स्पेंड कर सकते हैं इलेक्शन में। ऐसा नहीं है कि अब हम अपनी मन मर्जी से बहुत सारे पैसे लगा सकते हैं, हमने लिमिट लगा रखी है कि इससे ज़्यादा पैसे इलेक्शन में स्पेंड नहीं होने चाहिए, ठीक है। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी इन सारे रूल्स को नहीं मानती तो ऐसे में क्या होता है, उनके इलेक्शन को मान लो वो सेलेक्ट हो गए, हमें बाद में पता चला कि उन्होंने कुछ गलत करा इलेक्शन के दौरान, ऐसे में हम उनके इलेक्शन को रिजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो कुछ रूल्स मानने ही होते हैं सबको, साथ ही साथ कुछ और रूल्स मानने पड़ते हैं जिनको हम कहते हैं मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, ठीक है, ताकि अच्छे से हम लोग इलेक्शन कर पाए। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को भी फॉलो करना पड़ता है। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में क्या कहा जाता है कि आप किसी प्लेस ऑफ वर्शिप को इलेक्शन प्रोपेगेंडा में यूज नहीं कर सकते, ठीक है। तो कोई भी नेता ऐसा नहीं कर सकते कि मान लो किसी मंदिर में चले गए या किसी मॉस्क में चले गए या किसी चर्च में चले गए और वहां जाके लोगों से वोट मांग रहे हैं, वहां पे मीटिंग रख रहे हैं। नहीं, किसी रिलीजियस प्लेस को, किसी प्लेस ऑफ वर्शिप को आप अपने इलेक्शन कैंपेन में इन्वॉल्व नहीं कर सकते, ठीक है। गवर्नमेंट के व्हीकल्स, एयरक्राफ्ट, ये सब यूज करना अलाउड नहीं है, ठीक है। और देखो, रूलिंग पार्टी के पास ना बहुत सारी पावर्स होती हैं, तो रूलिंग पार्टी के लोग ऐसा भी तो कर सकते हैं कि जैसे ही उनको पता चला आ, कि ये इलेक्शन डेट है, ठीक है, उन्होंने क्या करा, कोई बहुत ही बढ़िया पॉलिसी अनाउंस कर दी, कोई बहुत बढ़िया सा, बहुत बड़ा सा प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दिया। तो ये करना अलाउड नहीं होता। अगर आपको कोई पॉलिसी बनानी थी तो पाँच साल थे, उसमें आपको बना लेनी चाहिए थी। इलेक्शन डेट पता लगने के बाद अचानक से कोई बड़ा प्रोजेक्ट स्टार्ट करना अलाउड नहीं होता। चलो, तो अब हमने वोटिंग के सारे रूल्स को पढ़ लिया है। अब हम समझते हैं कि आ, हम लोग वोट को काउंट कैसे करते हैं, ठीक है। फाइनल स्टेप यही होता है, वोट हो गया, हमने सबको वोट वोट दे दिया, ठीक है, जो करना था कर लिया। अब हमें क्या करना है, हमको काउंट करना है कि वोट किसके पास कितने आए हैं, उसका पूरा हम प्रोसीजर समझते हैं, ठीक है। तो वोट देने के लिए ना हमको जाना पड़ता है पोलिंग बूथ पे। पोलिंग बूथ क्या है, जैसे आ, आपके घर के आसपास ही कोई लोकल स्कूल या फिर अगर कोई गवर्नमेंट ऑफिस है तो वहाँ पे सारा सेटअप कर दिया जाता है कि आप वहाँ जाओ और वोट दे पाओ। तो उस जगह को हम लोग पोलिंग बूथ कहते हैं। जब हम लोग जाते हैं वहाँ वोट देने के लिए तो हमारे फिंगर पर एक ऐसे इंक लगा दी जाती है, ठीक है। आप लोगों ने देखा भी होगा, इलेक्शन के टाइम पे आपके पेरेंट्स या कोई बड़े भाई बड़ी बहन, उनके इस फिंगर पे एक ऐसे इंक लगा दी जाती है। ये मार्क करने के लिए होता है कि ये जो इंसान है ये वोट दे चुके हैं, अगर ये फिर से आते हैं ये कह के कि मुझको वोट देना है और आपको अगर शक हो रहा है कि नहीं ये इंसान तो वोट दे चुका है, तो उनके मार्क को देख लो, ठीक है। और ये मार्क मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत आसानी से हट जाता है, ठीक है। ये रेडिएशंस के नीचे दिख भी, अगर आप जैसे तैसे ऊपर से निकाल दो, अपने नाखून वाखून को भी उखाड़ दो, तो आ, कुछ रेडिएशंस के नीचे ये अलग से दिखने लग जाता है कि नहीं यहाँ पे कोई निशान था, ठीक है। तो इसलिए इस टाइप के इंक को यूज किया जाता है। पहले के टाइम पे क्या होता था, इस टाइप के पेपर आते थे, ठीक है, और इस पेपर में आपको बस मार्क कर देना होता था कि किस पॉलिटिकल पार्टी को आप वोट देना चाहते हो। इस टाइप के पेपर को बैलेट पेपर कहा जाता था। आजकल के टाइम पे हमने मशीन्स लगा दिए हैं जिनको हम लोग कहते हैं ईवीएम। अगेन ईवीएम की फुल फॉर्म याद कर लेना, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स, ईवीएम आ गए हैं। और ईवीएम कुछ इस टाइप का होता है, ठीक है। मैं थोड़ा हट जाती हूँ, आपको दिख जाएगा, हाँ ठीक है। सो ये ईवीएम मशीन्स हैं, हमें बस एक बटन प्रेस करना होता है एंड साइड में देखो पार्टी के लोगोज वगैरह होते हैं, हमको जो पार्टी अच्छी लग रही है उसके साइड का एक बटन प्रेस कर दो और वोट हो जाता है, ठीक है। जब वोटिंग का टाइम होता है ना, तो पोलिंग बूथ में हर एक पॉलिटिकल पार्टी के लोग किसी एक इंसान को भेज सकते हैं, ठीक है। अपने पॉलिटिकल पार्टी में से वो किसी एक इंसान को पोलिंग बूथ भेज सकते हैं, ये देखने के लिए कि वहां पे सब कुछ सही चल रहा है या नहीं, कुछ गलत तो नहीं हो रहा है, ठीक है, कोई करप्शन जैसी चीज तो नहीं हो रही। ये चेक करने के लिए पॉलिटिकल पार्टी के लोग अपने एक इंसान को पोलिंग बूथ भेज सकते हैं, ठीक है। मान लो आ, सबने वोट दे दिया, अब क्या होता है, ईवीएम को सील कर दिया जाता है, सील करके किसी सिक्योर जगह पर लेके जाते हैं। कुछ दिन बाद एक फिक्स डेट में वोट को गिनना स्टार्ट करते हैं। अब जब वोट को गिनना स्टार्ट करते हैं ना, उस टाइम भी पॉलिटिकल पार्टी के लोग अपनी तरफ से किसी को भेज सकते हैं, उनसे कह सकते हैं कि जब वोट काउंट हो रहा होगा वहीं पे बैठे रहना, उनके ऊपर नजर रखना कि कहीं वो कुछ गलत तरीके से काउंट तो नहीं कर रहे, ठीक है। तो उसके बाद हम एक बार वोट अगर गिन लें, जिनको भी सबसे ज्यादा वोट मिले हैं वो जीत जाते हैं इलेक्शन, फिर हम कहते हैं कि वो हमारे लीडर बन गए, ठीक है। तो ये पूरा वोटिंग का तरीका होता है। पर अक्सर हम लोग न्यूज़पेपर्स में, टीवी में ये सब सुनते रहते हैं कि लोगों ने गलत तरीकों को यूज करा इलेक्शन के दौरान, ठीक है। अक्सर क्या होता है इलेक्शन में हम कभी-कभी सुनते हैं फॉल्स नेम को यूज करा जा रहा है वोटर्स लिस्ट में, ठीक है, और जेन्युइन नेम को हटा दिया, ठीक है। तो जैसे मान लो कोई जेन्युइन इंसान है जिसका नाम वोटर्स लिस्ट में होना चाहिए था, उसका नाम वोटर्स लिस्ट में आया ही नहीं, उसकी जगह कोई और नकली नाम डाल दिया और पार्टी का ही कोई इंसान जाके अपने पार्टी को ही वोट दे के आ गए। ऐसी चीजें कई बार हो जाती है, ठीक है। कई बार क्या होता है, रूलिंग पार्टी गवर्नमेंट फैसिलिटीज का मिसयूज करती हैं, अपने पावर्स को मिसयूज करती हैं। कई बार हम देखते हैं कि जो रिच लोग हैं जिनके पास बहुत सारा पैसा है वो पैसे खर्च करके आसानी से इलेक्शन में जीत जाते हैं। कई बार हम देखते हैं कि जब पोलिंग डे होता है तब कुछ ना कुछ गलत प्रैक्टिस को यूज़ करके पॉलिटिकल पार्टीज जीतने की कोशिश करते हैं। और ऑब्वियस सी बात है, अगर आप इंडिया के बारे में ऐसी चीज़ें टीवी पे सुनोगे या न्यूज़पेपर में पढ़ोगे आपको बहुत बुरा लगेगा, है ना। आपको सडनली लगेगा कि क्या चल रहा है हमारे देश में। पर आ, इसमें एक अच्छी चीज़ ये है कि ये बहुत बड़े लार्ज स्केल में हमारे इंडिया में तो नहीं हो रही है, ठीक है। हाँ, अक्सर इधर उधर कॉन्स्टिट्यूएंसीज में कभी कभी हमें सुनने को मिल जाती है, पर ओवरऑल हम लोग कह सकते हैं कि इंडिया का अपना जो इलेक्शन है वो डेमोक्रेटिक है, ठीक है। तो ये सब सुनने के बाद आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि मैम क्या सही में लोग इन सारे तरीकों को यूज करके इलेक्शंस जीत जाते हैं, ठीक है। तो क्या बहुत आसान होता है कुछ ना कुछ गलत तरीका यूज करके, कोई गलत प्रैक्टिस यूज करके इलेक्शन जीतना? तो ऐसा नहीं है, ठीक है। हमने एक सेपरेट बॉडी बना रखी है ये चेक करने के लिए कि इंडिया में इलेक्शन ठीक तरीके से कराए जाएं, ठीक है। उस बॉडी का नाम है इलेक्शन कमीशन। तो इंडिया में एक इलेक्शन कमीशन है बेटा। इलेक्शन कमीशन के लोगों का काम ही ये होता है चेक करना कि इंडिया में जो इलेक्शन है वो सही तरीके से, फेयर तरीके से कराए जाएं, ठीक है। और हमने अपने इंडिया में इलेक्शन कमीशन को बहुत सारी पावर्स दे रखी हैं। हम कहते हैं कि हमारी जो इलेक्शन कमीशन है वो इंडिपेंडेंट है। इंडिपेंडेंट मतलब जैसे आपने सुना होगा जुडिशरी, मतलब जो सुप्रीम कोर्ट है, जो हमारे जजेस हैं, हम उनके लिए अक्सर एक वर्ड यूज करते हैं कि ये इंडिपेंडेंट है। जो हमारे जज हैं, जो सुप्रीम कोर्ट है, वो किसी के नीचे काम नहीं करते, उनको जो सही लगता है वो वो चीज़ कर सकते हैं, है ना। तो ऐसे ही हमारे इलेक्शन कमिश्नर हैं, वो किसी के नीचे काम नहीं करते, उनको जो सही लगता है वो वो चीज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इलेक्शन के बारे में सब कुछ, ठीक है, कि इलेक्शन का रिजल्ट कब आएगा, इलेक्शन की अनाउंसमेंट कब करनी है, ये सारी चीज़ें इलेक्शन कमीशन के लोग ही इंडिया में डिसाइड करते हैं। वो लोग ही कोड ऑफ कंडक्ट को इम्प्लीमेंट करते हैं, ये डिसाइड करते हैं कि किसको पनिश किया जाए, ये सारी चीज़ें देखना कि कोई गलत प्रैक्टिस ना फॉलो की जाए इलेक्शन के दौरान, ये देखना हमारे इलेक्शन कमीशन का काम होता है, ठीक है। When on duty, कई बार क्या होता है गवर्नमेंट ऑफिसर्स को ना इलेक्शन के दौरान कुछ ना कुछ काम दे दिया जाता है, ड्यूटी दे दी जाती है। तो अगर किसी गवर्नमेंट ऑफिसर को कोई इलेक्शन का काम दिया जा रहा है तो ऐसे में वो इलेक्शन कमिश्नर के नीचे काम करते हैं, गवर्नमेंट के नीचे काम नहीं कर रहे, ठीक है। तो अगर वो इलेक्शन से रिलेटेड कोई काम कर रहे हैं तो वो इलेक्शन कमीशन को जवाब देंगे, गवर्नमेंट को जवाब नहीं देंगे, ठीक है। एक लास्ट तरीका और है बेटा चेक करने का कि क्या जो इलेक्शन हो रहा है वो सही तरीके से हो भी रहा है या नहीं।
इसको हम कहते हैं पॉपुलर पार्टिसिपेशन। क्या मतलब है पॉपुलर पार्टिसिपेशन का? अगर एक कंट्री में बढ़िया तरीके से इलेक्शन हो रहा होगा तो वहां के लोग इलेक्शन के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड रहेंगे। ठीक है, अगर लोगों को पता है कि हमारे यहाँ इलेक्शन बढ़िया तरीके से होता है, सही तरीके से होता है, तो लोग एक्साइटेड होंगे कि हाँ हमको भी इलेक्शन में पार्ट लेना है। तो इसे हम कहते हैं वोटर्स टर्नआउट। ठीक है, वोटर टर्नआउट मतलब कितने लोग आए वोट देने के लिए। तो अगर बहुत सारे लोग आए वोट देने के लिए, हम कहते हैं वोटर्स टर्नआउट बहुत ज्यादा था, तो इसका मतलब लोगों को विश्वास है वोटिंग के सिस्टम में। अगर बहुत कम लोग आते हैं तो हम कहते हैं कि वोटर्स टर्नआउट कम था, लोगों का मन नहीं था वोट देने का। इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में ना वोटर्स टर्नआउट अच्छा रहा है, बढ़िया रहा है। हमेशा हम देखते हैं कि हर साल थोड़ा थोड़ा वोटर्स काउंट जो है वो इंक्रीज होता रहता है। तो ये कंपैरिजन है बेटा इंडिया और यूके का, ठीक है, 1991 से लेके 2015 तक का कंपैरिजन है। यूके में अगर हम देखें तो देखो इस पिंक लाइन को देखो, पहले 78% लोग वोट करते थे, फिर 72% हो गया, फिर 59, फिर 66। इंडिया में ये डेटा बढ़ता गया है। इंडिया में पहले 56% लोग वोट करते थे, फिर 58, फिर 62, फिर 60%, फिर 66%। तो ये अच्छी चीज है, मतलब इंडिया के लोगों को विश्वास है कि हाँ वोट देने जाना चाहिए। इंडिया में एक और पता है बढ़िया चीज क्या है कि हमारे यहाँ पे जो ऐसे लोग हैं जिनको हमने सोसाइटी में सप्रेस करके रखा है, वो लोग ज्यादा आते हैं वोट करने के लिए। ठीक है, इनफैक्ट पुअर और इलिटरेट लोग ये ज्यादा अमाउंट में आते हैं, ज्यादा पॉपुलेशन में आते हैं वोट देने के लिए। तो अगर हम इंडिया के वोटर्स टर्नआउट को देखें तो 56% अपर कास्ट के लोग आते हैं, पर 58% ओबीसी आते हैं, 60% एससी आते हैं, 61% एसटी के लोग आते हैं। इसी डेटा को अगर हम यूएसए के साथ कंपेयर करके देखें तो यूएसए में 60% वाइट्स वोट देने के लिए आते हैं, ब्लैक्स 56% आते हैं। ठीक है, ब्लैक्स के साथ अक्सर कहा जाता है इनको सोसाइटी में सप्रेस करके रखा है, तो ये कम लोग आते हैं वोट देने के लिए। हिस्पैनिक्स मतलब जिनका स्पेनिश ओरिजिन है, वो लोग भी बहुत कम आते हैं वोट देने के लिए। तो इंडिया में एक चीज़ अच्छी है कि जो पुअर लोग हैं, जो इलिटरेट लोग हैं, उनका ज़्यादा विश्वास है वोटिंग के ऊपर। तो एक बार हमने ऐसी सर्वे भी कराया था ये देखने के लिए कि कितने लोगों का विश्वास है कि हाँ वोट के थ्रू हम सिस्टम को बदल सकते हैं। तो सिक्सटी सेवन परसेंट लोगों ने इंडिया में कहा कि हाँ वोटिंग से हम सिस्टम को बदल सकते हैं। 18% लोगों ने कहा कि नहीं, वोट से कोई असर नहीं पड़ता, और 15% लोगों ने कहा कि हमको पता ही नहीं, ठीक है, पता ही नहीं कि असर पड़ता है या नहीं पड़ता, हमें कोई आइडिया नहीं है।
ठीक है, नेक्स्ट हमने इंडिया में एक और ट्रेंड देखा है बेटा कि आजकल ज़्यादा से ज़्यादा लोग इलेक्शन में पार्ट ले रहे हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब ये बोलने लग गए हैं कि हाँ हमारे फैमिली में कोई इलेक्शन में पार्ट ले रहा है, या फिर हाँ हम लोग किसी ऐसे इंसान को जानते हैं जो पॉलिटिकल पार्टी में है। 1996 तक सिर्फ 8% ऐसे लोग थे जो किसी नेता को जानते थे या उनके कोई फैमिली मेम्बर थे। 1998 तक आते आते 13% है, 1999 में 21%, 2004 तक आते आते 32% ऐसे लोग थे जिनको ऐसा लगने लगा कि हाँ वोट आ, हम लोग ऐसे लोगों को जानते हैं जो मिनिस्टर्स हैं, जो पॉलिटिक्स में पार्ट ले रहे हैं। ठीक है, चलो अब हम लास्ट ऑलमोस्ट लास्ट टॉपिक तक आ चुके हैं, challenges to free and fair election. क्या क्या चैलेंजेस हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं जिसके वजह से हम इंडिया में या फिर किसी और कंट्री में फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं करा पा रहे। एक प्रॉब्लम तो ये है बेटा कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास बहुत सारा पैसा है, और हमने देखा है ये कि जो कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जिनके पास बहुत सारा पैसा होता है, जो बहुत सारा खर्चा करते हैं इलेक्शन में, वो लोग जीत जाते हैं। तो एक चैलेंज ये है कि जो लोग रिच हैं, जिनके पास मनी पावर है, वो आराम से जीत रहे हैं एक इलेक्शन। तो ये एक इमेज है बेटा, एक कार्टून है जिसके थ्रू आप इस प्रॉब्लम को समझ सकते हो। आ, जैसे होता है ना, फर्स्ट रैंक आती है तो एकदम ऊपर खड़ा करते हैं स्टेज में, सेकंड तो यहाँ पे, थर्ड तो यहाँ पे। तो देखो ये पूरा स्टेज पैसों से बना हुआ है। फर्स्ट जिसका रैंक आया उसके पास ज़्यादा पैसे थे तो उसकी हाइट थोड़ी ज़्यादा है, ठीक है। फिर सेकंड रैंक के पास थोड़े कम पैसे थे, थर्ड रैंक के पास उससे भी कम पैसे थे। तो इस कार्टून में इनडायरेक्टली ये कहा जा रहा है कि अगर आपके पास पैसे हैं तो आप जीत सकते हो इलेक्शन। तो ये एक दिक्कत है, ठीक है। नेक्स्ट ये भी एक कार्टून है जिसके थ्रू आपको इलेक्शन के बारे में पता लगेगा। इलेक्शन टाइम पे देखो जो वोटर होते हैं वो इतने बड़े हैं, उनकी इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, नेता उनके पीछे पीछे घूम रहे हैं। इलेक्शन के बाद जो वोटर होते हैं वो देखो अब टाइनी से हो गए हैं, छोटे से हो गए हैं, ठीक है। सारे नेता उनके आसपास चल के जा रहे हैं, कोई उनसे कुछ पूछ भी नहीं रहा है, ठीक है। तो ये कुछ हम देखते हैं कि दिक्कतें हैं, ठीक है, कि जिनके पास ज़्यादा पैसे हैं वो कहीं ना कहीं इलेक्शन आराम से जीत जाते हैं, ठीक है। उनके पास एक एडवांटेज रहता है, और कुछ नहीं तो उनके पास एक एडवांटेज रहता है कि पैसे हैं तो उनके लिए जीतना आसान हो जाता है। कुछ एरियाज में हम देखते हैं कि जो क्रिमिनल्स हैं वो भी जैसे तैसे इलेक्शन का पार्ट बन जाते हैं, जो कि बहुत ही गलत है। अगर कोई क्रिमिनल है तो उनको इतना आसान नहीं होना चाहिए उनके लिए इलेक्शन का पार्ट बनना, ठीक है। कुछ फैमिलीज ऐसी हैं जो बहुत लंबे टाइम से इलेक्शन में, पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हैं, तो अगर आप किसी पर्टिकुलर फैमिली से हो तो आपके लिए आसान हो जाएगा पॉलिटिक्स का पार्ट बनना। अगर आप किसी नॉर्मल फैमिली से हो तो आपके लिए मुश्किल होगा इलेक्शन का पार्ट बनना, ठीक है। तो आ, वेरी ऑफन क्या होता है, हमें ऐसा लगता है कि हमारे पास कोई रियल चॉइस नहीं है, सारी पार्टीज एक जैसी हैं, किसी को भी वोट दो फर्क नहीं पड़ता, इस टाइप की थिंकिंग भी हमारे दिमाग में आती है। ठीक है, अगर कोई छोटे पार्टी से है, कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है, कोई अकेला खड़ा हो रहा है इलेक्शन में, तो उनके जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम होते हैं। ठीक है, तो ये कुछ डिसएडवांटेजेस हैं, कुछ लिमिट्स हैं हमारे इलेक्शन के टाइम पर। पर जैसा कि मैंने आप बच्चों को कहा कि ओवरऑल हम लोग कह सकते हैं कि इंडिया में जो इलेक्शंस हैं वो डेमोक्रेटिक हैं। हाँ, ऑफ कोर्स हमें न्यूज़ में सुनने को मिलता है कि कहीं पे कुछ गलत हो रहा है, ये सारी चीज़ें हो रही हैं, मनी पावर को यूज़ किया जा रहा है, पर ओवरऑल अगर आप पूरे इंडिया के इलेक्शन को देखो तो हम लोग कह सकते हैं कि हमारा एक डेमोक्रेटिक इलेक्शन है। सो ये था Electoral Politics का One-Shot रिवीजन। सो मैंने कहा था कि जब तक ये चैप्टर, जब तक ये सेशन खत्म होगा, आपको ये चैप्टर पूरा बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। सो आई होप सबको ये क्लियर हो गया है। हम अब ऐसे ही मिलते रहेंगे और भी बहुत सारे फन One-Shot सेशंस के साथ। ठीक है, तो जो भी बच्चे हैं लाइक कर दो, कमेंट सेक्शन में बता दो नेक्स्ट चैप्टर आप लोग क्या करना चाहोगे। ठीक है, कौन से सब्जेक्ट को स्टार्ट करना चाहोगे, ये सब आप लोग बता देना। ठीक है, तो हाँ, दैट्स इट फॉर टुडे। मिलते हैं अपने फ्यूचर लेक्चर्स में। Bye bye, take care and thank you.